नमस्कार, आप इस समय देख रहे हैं Magadh Samvaad. मैं हूं Sunil Bobby. आइए जानते हैं बिहार की ताजा व बड़ी खबरें फटाफट। आज तेरह मई दो हज़ार बीस है। आइए जानते हैं बिहार के साथ देश दुनिया की ताजा व बड़ी खबरें फटाफट। पीएम मोदी ने चौवन दिन में पांचवी बार देश को किया संबोधित। लॉकडाउन के चौथे चरण में बदलाव के संकेत, आत्मनिर्भरता के लिए अपूर्व पैकेज। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को आत्मनिर्भर भारत का आह्वान करते हुए लघु, मध्यम, मंझोले उद्योग समेत सभी सेक्टर को राहत देने के लिए बीस लाख करोड़ रुपए के अभूतपूर्व आर्थिक पैकेज का ऐलान किया। उन्होंने कहा, यह देश की जी डी पी का करीब दस फीसदी हिस्सा है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन बुधवार को पैकेज का विवरण देगी। पीएम ने लॉकडाउन के चौथे चरण की भी घोषणा की। उन्होंने कहा, यह नए रंग रूप और नए नियमों वाला होगा। अठारह मई के पहले इसकी जानकारी दी जाएगी। पटना में छह बी एम पी जवान समेत अठारह संक्रमित, सूबे में एक सौ तीस नए मरीज। बिहार में कोरोना का कहर जारी है। मंगलवार को राज्य में एक दिन में सर्वाधिक एक सौ तीस मरीज मिलने का नया रिकॉर्ड बन गया। इससे पहले दस मई को सबसे ज्यादा पचासी मरीज मिले थे। राज्य में अब कोरोना मरीजों की कुल संख्या आठ सौ उनासी हो गई है। मंगलवार को जमुई जिले में पहला मरीज मिला। संक्रमितों के संपर्क का पता लगाया जा रहा है। बी एम पी के अब उन्नीस जवान कोरोना से संक्रमित हो चुके हैं। मंगलवार को जवान संक्रमित पाए गए। वे बी एम पी चौदह के हैं। सभी बी कंपनी के जवान हैं। यह कंपनी रिफ्रेशर कोर्स के लिए बटालियन मुख्यालय आई है। सहायक अभियंता की मुख्य परीक्षा में दो सौ इकहत्तर हुए सफल। बी पी एस सी ने मंगलवार को सहायक अभियंता की मुख्य परीक्षा का रिजल्ट घोषित कर दिया। आयोग ने सफल दो सौ इकहत्तर उम्मीदवारों का सूची जारी किया है। परीक्षार्थी आयोग की वेबसाइट पर अपना रिजल्ट देख सकते हैं। सी एम नीतीश कुमार ने कहा, पड़ोसी राज्यों से बसों से भी लाए जाएं श्रमिक। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पदाधिकारियों को निर्देश दिया है कि नजदीक के राज्यों से जो प्रवासी मजदूर बिहार आना चाहते हैं उनको बसों से लाने की भी व्यवस्था करें। इसके लिए संबंधित राज्यों से समन्वय स्थापित करें। मुख्यमंत्री ने मंगलवार को कोरोना महामारी से प्रभावी नियंत्रण, निगरानी और रोकथाम के लिए उच्च स्तरीय समीक्षा की और कई निर्देश भी जारी किए। बिहार सरकार ने गरीबों, जरूरतमंदों के लिए कई राहत कार्य किए शुरू। लॉकडाउन के कारण उत्पन्न स्थिति से खासकर गरीबों, प्रवासी मजदूरों और किसानों के लिए राज्य सरकार ने कई राहत कार्य चलाए। इसी क्रम में सवा करोड़ से अधिक राशन कार्डधारियों के खाते में एक एक हजार रुपये भेजे गए। साथ ही नए राशन कार्ड बनाने और शेष को भी राशि देने का निर्देश मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने दिया है। इस पर तेजी से काम चल रहा है। जिला मुख्यालयों में बनाया जाएगा बाईपास। सूबे की सड़कों पर लगने वाले जाम से लोगों को निजात मिलेगी। हर जिला मुख्यालय में एक अतिरिक्त बाईपास का निर्माण होगा। जिला मुख्यालयों से हटकर वैसे शहर जहां जाम की समस्या है वहां भी बाईपास का निर्माण होगा।
अगर शहरों का कोई ऐसा चौक चौराहा जहां अधिक जाम लग रहा है तो वहां भी विकल्प के तौर पर बाईपास का निर्माण होगा। पथ निर्माण विभाग ने इस योजना पर काम शुरू कर दिया है। बिहार में आज आएगी चौबीस ट्रेनें। विभिन्न राज्यों से विशेष ट्रेनों के बिहार आने का सिलसिला जारी है। चौबीस ट्रेनें बुधवार को बिहार पहुंचेगी, जिनसे तीस हजार तीन सौ अड़तालीस लोग आएंगे। इनमें सबसे अधिक छह ट्रेनें महाराष्ट्र, पांच गुजरात और चार पंजाब से आएगी। इस बार गर्मी की छुट्टियों में भी मिलेगा मध्याह्न भोजन। बिहार समेत देश भर के सरकारी प्राथमिक स्कूलों में पढ़ने वाले सभी बच्चों को पहली बार गर्मी की छुट्टियों में भी मध्याह्न भोजन मिलेगा। यह गर्म पका भोजन हो सकता है, खाद्य सुरक्षा भत्ता के तहत खाद्य सामग्री हो सकती है। बच्चों को परिवर्तन मूल्य कुकिंग कॉस्ट के भी दिया जाएगा या फिर उसके एवज में समतुल्य मात्रा में दाल, तेल आदि दिए जा सकते हैं। केंद्र सरकार ने लॉकडाउन को देखते हुए यह निर्णय लिया है। आज से हाईकोर्ट के सभी जज जमानत अर्जियों को निपटाएंगे, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से होगी सुनवाई। पटना हाईकोर्ट में बुधवार से सभी जज अपने अपने घर से ही वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जमानत याचिकाओं पर सुनवाई कर उनका निपटारा करेंगे। यह प्रक्रिया लॉकडाउन खत्म होने के बाद स्थिति सामान्य होने तक जारी रहेगी। ऐसा करने वाले देश का पहला हाईकोर्ट बन गया है। देश में सत्तर हजार के पार पहुंचा कोरोना संक्रमितों का मामला। देश में कोरोना संक्रमितों की संख्या बढ़कर सत्तर हजार के पार पहुंच गई है। महाराष्ट्र, तमिलनाडु और गुजरात जैसे राज्यों में संक्रमण से ज्यादा मौत के चलते मृतकों की आंकड़ा भी दो हजार दो सौ तिरानवे पहुंच गया। पिछले चौबीस घंटों में कोरोना के तीन हजार छह सौ चार मामले सामने आए हैं, जिसके साथ यह संख्या सत्तर हजार सात सौ छप्पन पहुंच गई। इनमें से बाईस हजार तीन सौ अस्सी लोग उपचार के बाद घर लौट चुके हैं। ये यही वजह इस महामारी से दो हजार दो सौ तिरानवे लोगों की अब तक मौत हुई है। हालांकि राज्यों के आंकड़े बताते हैं कि संक्रमितों की कुल संख्या इकहत्तर हजार छह सौ तीस तक पहुंच चुकी है। नियोजित शिक्षकों को वेतन देने की तैयारी कर रही है शिक्षा विभाग। हड़ताल से लौटे शिक्षकों को वेतन देने की तैयारी शिक्षा विभाग कर चुका है। जैसे ही सी एम की हरी झंडी मिलती है वैसे ही नियोजित शिक्षकों के वेतन भुगतान का रास्ता साफ हो जाएगा। खबरों में आज बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करेंगे। अगर अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को कर ले सब्सक्राइब, ताकि बिहार के साथ देश दुनिया की खबरों से आप रहे अपडेट। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।